प्रणाम मासी, आपने मुझे बुलाया था? हाँ सूरज, मुझे तुझसे बहुत ज़रूरी बात करनी थी, आ बैठ। मैंने सोचा अगर मैं घर आती हूँ तो वहाँ बहुत से लोग रहेंगे और हमारी आराम से बात नहीं हो पाएगी, इसलिए मैंने तुझे यहीं बुला लिया। हाँ मासी, बोलो क्या बात है? सूरज, तू मेरी बात का बुरा मत मानना। तेरे एज में और मेरे एज में ज़्यादा फ़र्क नहीं है, हम दोनों दोस्त जैसे ही रहे हैं। हाँ मासी, निसंकोच बोलो, मैं सुन रहा हूँ। सूरज, तेरी माँ का यानी मेरी बहन का फ़ोन आया था कल, वो बहुत रो रही थी, बहुत परेशान लग रही थी, तेरी बीबी बहुत तंग कर रही है उसे। अरे सूरज, मैं मानती हूँ वो ऑफ़िस जाती है, पर फिर भी दीदी का ख्याल तो रखना चाहिए ना। मासी, आपकी बात सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ है, मैंने सोचा था कि आप मुझे समझती हैं। मासी, मैं कुछ नहीं बोलूँगा, आप सिर्फ़ मेरी एक बात मानो, घर चल के एक हफ़्ते घर पर रहो, फिर आपको पता चल जाएगा कौन गलत है कौन सही है। अच्छा ठीक है, तू घर जा, मैं कल आती हूँ। पर मासी माँ को मत बताना कि मैं यहाँ आया था। तू नहीं सोच रहे, मैं आती हूँ। ठीक है मासी, मैं जाता हूँ। दीदी क्या कर रही हो? टीवी देख रही हो?
अरे छोटी तू ऐसे अचानक घर पर सब ठीक तो है ना?
क्यों दीदी, मुझे यहाँ नहीं आना चाहिए था क्या? मैंने तो सोचा था कि ये अभी मेरा ही घर है।
अरे नहीं रे छोटी, तू अचानक आ गई ना, इसलिए मुझे फ़िक्र हो गई। आ बैठ।
अरे मासी आप, नमस्ते मासी। परी, ये मेरी मासी है, मासी से नमस्ते करो।
नमस्ते मासी।
मासी आप बैठो, मैं परी को इसके घर छोड़ के आती हूँ। पर दीपा, मैं इतनी दूर से आई हूँ। दीदी तेरी बेटी ने तो चाय तक को नहीं पूछा, और ये बच्ची कौन है?
अरे छोटी, इस समय इसकी छुट्टी चल रही है तो इन्हीं बच्चों के साथ टाइम पास करती है।
अरे दीदी, अगर इसकी पढ़ाई पूरी हो गई हो तो इसकी शादी कर दो ना।
अरे छोटी, अभी वो कह रही है एक दो साल नहीं करूँगी शादी।
तो घर में बैठ के क्या करेगी? नौकरी ही कर ले, घर में मदद हो जाएगी।
क्यों छोटी, घर में किसी चीज़ की कमी है क्या कि बेटी कमाएगी तभी पूरा होगा खर्चा? बेटे बहू कमा तो रहे हैं, अपनी माँ बहन का खर्चा नहीं उठा सकते क्या?
अरे दीदी, तुम समझ क्यों नहीं रही हो? घर में बैठ के करेगी क्या? चूल्हा चौका करेगी? अच्छा, भाभी का हाथ बटाती होगी।
अरे वो क्यों हाथ बटाएगी, बहू है तो घर का काम भी नहीं कर सकती वो।
अरे मासी, नमस्ते मासी, आप कब आई? नमस्ते मासी जी।
कब क्या आई? तुम लोग इतनी टाइम आए हो, कितना देर कर दिया तुम दोनों ने, आधी रात तक पता नहीं क्या करते रहते हैं। बहू तू जा और मासी के लिए चाय बना दे।
क्या मम्मी जी, मासी जी इतनी देर की आई हुई हैं और इन्हें चाय भी नहीं दिया आपने?
कौन बनाता चाय, तू तो थी नहीं।
पर माँ दीपा तो थी, कहाँ गई वो? सारे दिन इधर उधर भटकती रहती है, इसके घर उसके घर, एक कप चाय नहीं बना सकती?
क्यों बनाएगी वो चाय, नौकरानी है इस घर की क्या?
अरे आप लोग चुप करिए, मैं जा रही हूँ, चाय बना देती हूँ। दीदी ये आप गलत कर रही हैं, बहू इतनी टाइम थक हार के आई है और तुम्हारी बेटी इधर उधर घूमती रहती है, घर का काम तो कर ही सकती है ना।
छोटी तू फालतू की बकवास मत कर, मेरी बेटी नौकरानी नहीं है।
ये महारानी नौकरी के बहाने आधी रात तक खैर फकीरी करेगी और मेरी बेटी घर का बाई वाला काम करेगी, वो नहीं करेगी।
अरे दीपा बेटा, उठ गई तू। कम से कम चाय तो बना दे मेरे लिए, मेरी सुबह चाय पीने की आदत है। अरे मासी, मुझसे नहीं होगा, मैं नहीं जाती किचन में, मुझसे नहीं आता चाय बनाना। भाभी को बुलाओ, वही बनाएगी।
देखा छोटी तूने, कैसी है ये लड़की, कैसी लड़की से तूने शादी कराई है, अब तक नहीं उठी है, दोपहर पर सोती रहती है, एक कप चाय बना के नहीं दे सकती है, खाना क्या बना के देगी?
पर दीदी, तेरी बेटी तो चाय बना सकती थी ना। मासी, आपने चाय पिया?
अरे चाय बना के देगी तब ना मासी चाय पिएगी, तुझे क्या लगता है अपने आप चाय बन के आ जाएगी? तू तो दोपहर तक सोती रहती है, तुझे तो फ़िक्र है नहीं किसी की।
सॉरी मम्मी जी, वो मैं देर तक सोती रह गई आज, रात में मेरी तबीयत कुछ ठीक नहीं थी। मैं जाती हूँ, चाय बना के देती हूँ। और हाँ भाभी, मेरे लिए कॉफ़ी बना देना, मुझे कॉफ़ी पीनी है, चाय नहीं पीऊँगी मैं। क्यों रे दीपा, तू एक कप चाय या कॉफ़ी नहीं बना सकती है? अपने लिए कॉफ़ी नहीं बना सकती, किसी और को क्या देगी? ससुराल जाएगी तो कैसे गुजारा होगा तेरा? अरे तू पढ़ लिख चुकी है, नौकरी कर ले, कम से कम कमाएगी तो अपना पेट तो भरेगी। और ये तू कैसे कपड़े पहनती है? मैं कल से आई हूँ तो यही देख रही हूँ, कम से कम सही ढंग से कपड़े तो पहन। दीदी, तुमने इसे बहुत बढ़ावा दिया है, अच्छी बात नहीं है ये। मम्मी जी, मेरे ऑफ़िस से कॉल आ गया है, मुझे अर्जेंटली जाना होगा, मैं जा रही हूँ, खाना आप बना लेना।
क्या? तू जा रही है, ऑफ़िस जा रही है? कम से कम खाना तो बना के जाती, कौन बनाएगा खाना? देखा छोटी तूने, तू कल से मुझे ज्ञान दे रही थी, देख ले इसके लक्षण, ये खाना बना के नहीं जा सकती है, ऑफ़िस जा रही है।
मम्मी जी, मैं क्या करूँ, मैं तो हमेशा खाना बना के ही जाती हूँ, आज बस जा रही हूँ, मैं भी तो बिना खाए जा रही हूँ, सारे दिन भूखों मरूंगी। देखा मासी आपने, आपको पता चला कौन सही है कौन गलत है? अरे नेहा सारा दिन ऑफ़िस का काम करती है, घर का भी काम करती है, और ये माँ बेटी सारे दिन बैठी रहती हैं। मम्मी, मैं तुमसे तो आशा कर ही सकती हूँ कि कम से कम तुम हेल्प कर दो। ये और ये बहन, तू सोच लेना, ससुराल जाएगी तो तेरे नखरे तेरे साथ ही जाएंगे और वहाँ तुझे पता चलेगा कि ससुराल क्या होता है। दीदी ये सही कह रहा है, तुम सुधर जाओ, बहू को कम से कम थोड़ा तो सपोर्ट करो। कमाती है तो पैसे तो घर ही में लगाती है ना। और दीपा तू संभल जा, ये अच्छी बात नहीं है, भाभी की कुछ हेल्प कर दिया कर और नौकरी कर ले, तेरे ही जीवन में सुख चैन रहेगा। मासी आप सही कह रही हो, मैंने ऐसे तो कभी सोचा ही नहीं। कोई बात नहीं भाई, आज मैं खाना बना लूँगी और मैं भी ऑफिस जाना चाहती हूँ, मेरे लिए कोई नौकरी देख दो, मैं भी नौकरी करूँगी, कम से कम आपकी कुछ हेल्प हो जाएगी। अरे मेरी माँ, तू मेरे लिए नौकरी मत कर, तू अपने लिए नौकरी कर ले। पढ़ाई के बाद नौकरी बहुत ज़रूरी होती है, नहीं सब कुछ नहीं बैठे रहने से सब भूल जाता है और कोई नौकरी भी नहीं देगा, समझी तू?
बेटा तू मुझे माफ़ कर दे, मैं ही भूल गई थी, बहू भी बेटी ही होती है, उसे भी प्यार की ज़रूरत है, केयर की ज़रूरत है। चल कोई बात नहीं, जो हुआ सो हुआ, आगे मैं अपनी आदत सुधारूँगी।
दीदी यही तो मैं बात करने आई थी तुझसे। तेरी बहू बहुत प्यारी है और बहुत अच्छी है, संस्कारों वाली है वो, उसकी कद्र कर। चलो माँ, मैं ऑफिस जाता हूँ, मुझे लेट हो रहा है। मासी आप रुकना, शाम को आके बात करता हूँ।